साथियों ये संयोगी है कि आंतर राष्टिय महला दिवत से एक दिन पहले मैं बंगाल की इस पवित्र धर्थी को प्रणाम करने आया हूँ ये वो धर्ती जिसने मा शार्दा देवी मा तंगिनी हाजरा रानी राष्मोनी प्रिती लताबादेदार सर्दा देवी चोधरानी कामिनी राई जैसे अनेक अनेक होनहार बेटियां भारत को दिए ये मेरा सौबाग है कि बीते छे साल में केंद्र सरकार की हर योधना के केंद्र में हमारी बेटियां रही है हमारी बहने रही है हमारी माताई रही आज गरीब को अपना पक्का गर भी मालकिन के नाम से ही मिल रहा है गर गर सवचाने बने इच्जद गर बने तो बहन बेटियों को ही सम्मान बिला उनको तकलीब से मुक्ति बली बंगान में चार करोड से ज़्यादा जंदन खाते खोले गए इसमें आदे से ज़्यादा खाते महिलाओं के ही है हमने जब मुद्रा लोन देकर नए आउसर दिये तो इसका भी लाब लेने वाली 75 प्रतिशत महिला यह है हमने देश की गरीब बेहनों को गैस कनेक्शन दिया तो कोरोना महमारी के दोरान उनके वो बहुत काम आया पस्जिम मंगाल की लाखो बेहनों को कोरोना काल में मुप्त गैस सिलिंडर दिये गए साथियों बेहनों को सबसे बड़ी दिक्कत अगर आती है तो वो पानी की है जल की है इसलिए डेड़ साल पहले केंद्र सरकार ने हर गर तक नल से जल पहुँचाने का भ्यान चुरू किया मैंने कुछ दिन पहले फुगली में इसका जिक्र किया तो टीम्सी के नेताओं ने कहा कि बंगाल में पानी की कोई कमी नहीं है मैं गलत विशे उठा रहा हूँ टीम्सी की यही भावना दिखाती है कि उसे बंगाल के गरीबों बंगाल की महिला हो बंगाल के बच्चों की कोई परवा नहीं है नहीं उनका कोई लेना देना है बंगाल में जल जीवन मिसन इसलिए जरूरी है कि यहां आज भी आज भी आज भी आज़ाजी के 45 साल के बाद एक महिला यहां राज कर रही है तब आज भी तेड़ करोड से जादा गरों में नल से पानी नहीं आता पंगाल में जल जीवन मिशन इसलिए जरूरी है क्योंकि अनेक और जिलों में आर्सने की उक्तपानी बच्चों का जीवन तबाह कर रहा है सभी को बिमार कर रहा है क्या गरीब की चिंता करना गरीब की सेवा करना क्या हमारा करतब यह नहीं है क्या करीब करें भी राज निती करेंगे लेकिन अप्सोस अप्सोस है साथियो कि देश में टीमसी सरकार गड़ीबों पर जूट बोलके राज निती पर पर तुली हुई है हर गर जल पहुँचाने के लिए केंदर सरकार जो पैसे बेज रही है उसका बहुत बड़ा हिस्सा आज तक यहां की सरकार ख़ज़ी नहीं कर पाई है और आज इस ब्रिगेड ग्राउंड से पूरे बंगाल के लोगों से पूचता हूँ क्या टीमसी सरकार बंगाल के गरीबों यहां की महलाओं यहां के बच्चों की गुनेगार है कि नहीं है गुनेगार है कि नहीं है गुनेगार है कि नहीं है इस चुनाओं में उसे सजा मिलनी चाहिए और नहीं मिलनी चाहिए शाथ को ये को और योजना है ऐसे कित्री ही योजनाओं का पैसा यहां की राज्य सरकार तीजोरी में रख करके बैठ गई है दीजी जैसे ठान कर चल रही है कि न काम करेंगे न करने देंगे आप मुझे बताईए ऐसी सरकार को हटाएंगे